astroguru yogi चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार। दर्शकों, जन्म कुंडली में प्रायः हमारे प्रश्न पत्नी को लेकर के, धन को लेकर के, व्यापार को लेकर के, आमदनी को लेकर के ज़्यादातर होते हैं। बस इसी को जिंदगी और जीवन कहते हैं। लग्न, बचपन, चतुर्थ, युवावस्था का प्रवेश, सप्तम, युवावस्था में सही जीवन साथी मिलना ना मिलना, जातक को यहीं पर अटका देता है। इसलिए सप्तम की अत्यधिक भूमिका है। इस विषय को गहराई से समझने का प्रयास करना चाहिए प्रत्येक ज्योतिषी को। सप्तम भाव व्यवहार कुशलता तभी सही आदमी कर पाएगा जब उसका चरित्र अच्छा होगा। अब चरित्र पर संदेह के कारण होने वाले ग्रहों पर थोड़ा ध्यान करते हैं। सबसे पहले सप्तम भाव से विचार करना चाहिए स्त्री सुख का, पुत्र का भी विचार यहां से करना चाहिए, यात्राओं का विचार भी यहां से करना चाहिए। इन समस्त चीजों के बारे में सप्तम स्थान बताता है। साझे का व्यापार, पार्टनरशिप, पार्टनर लाइफ, इन सब का विचार यहां से करना चाहिए, क्योंकि जातका भरण में भी यही लिखा हुआ है। रणांगणम चापि वणिक क्रियाश्च जाया विचारा गमन प्रयाणम शास्त्र प्रवीणैर् विचारणीयम कलत्र भावे किल सर्वमेतत्। और जातक रत्न में भी युवती पदाद दुद्वाहम भार्यापति सूपदधि गुणक्षीरम आगमनम सरिदाप्तिम मूत्राशयम च नष्ट धनम। इस प्रकार सप्तम भाव में अनेक बातों का विचार किया जाता है। जारः काम गते सिते मदनपे साहिध्वजे वा तथा कामे जीवयुगीक्षिते शुभगृहे जातो न जारो भवेत। अब सप्तम स्थान में तीन योग बताए गए हैं। शुक्र सप्तम भाव में अगर है तो मनुष्य जार होता है, अर्थात दूसरी स्त्री जो अपनी स्त्री से संबंध के बजाय दूसरी स्त्री से संबंध रखे उसको जार कहते हैं।
नंबर दो, अगर सप्तमेश राहु से या केतु से जुड़ा हुआ हो, युक्त हो, तो जातक पर स्त्रीगामी होता है। उसकी हर क्रिया, हर चेष्टा दूसरी स्त्री को देखने की हो जाती है। नंबर तीन, यदि सप्तम घर में बृहस्पति हो या सप्तम को बृहस्पति देखे और सप्तम स्थान में शुभ ग्रह की राशि हो तो जातक पर स्त्रीगामी नहीं होता है। सप्तमेश पाप ग्रह में होता हुआ, अर्थात पाप ग्रह के घर में बैठा हुआ, छठे, आठवें, बारहवें और पाप ग्रह से युक्त या दीक्षित वीक्षित हो तो सप्तम भाव का फल मध्यम होता है, पूर्ण सुख नहीं होता है। उदाहरण के लिए जैसे यहाँ अष्टमेश मंगल को हम देखते हैं, षष्ठेश बुध को देखते हैं, द्वादशेश बृहस्पति को देखते हैं। ये तीनों घर त्रिक भाव हो गए, दुहस्त हो गए, दुख स्थान हो गए। अब तीनों घरों के मालिक, जैसे बारहवें घर का मालिक बृहस्पति त्रिक भाव का मालिक हो गया, अष्टम स्थान का कारक और लग्न का कारक यहाँ मंगल है और छठे भाव का कारक यहाँ बुध है, ये त्रिक भाव के कारक हो गए। यदि सप्तमेश इनके साथ बैठा हो, मसलन शुक्र, अर्थात पाप ग्रह के साथ बैठा हुआ छठे, आठवें, बारहवें में हो, तो ऐसा जातक स्त्री सुख नहीं प्राप्त कर सकता, खास तौर से अपनी। अब इसमें देखिए चार योग बता रहे हैं। कहाँ? जातक पारिजातः, यह द्वितीय भाग के अंतर्गत चर्चा आती है, जिसको मैंने पाठ्यक्रम से लिया है, आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं, अपने मन से नहीं दे रहा हूं। कहते हैं द्वितीयेश, क्योंकि द्वितीय स्थान कुटुंब का भी होता है, धन का भी होता है, अतः कुटुंब का कारक द्वितीयेश, सप्तम स्थान पत्नी के घर का कारक सप्तमेश, छठे घर का कारक षष्ठेश, और शुक्र यदि पाप ग्रह से युक्त हो तो ऐसा मनुष्य अत्यधिक भोग लिप्सा वाला कामी व्यक्ति होता है। नंबर दो, षष्ठेश, छठे घर का मालिक षष्ठेश, जैसे यहाँ बुध है, पाप ग्रह से युक्त हो और लग्न का मालिक अर्थात लग्नेश भी पाप ग्रह से युक्त हो तो मनुष्य बहुत कामी होता है। अब कई ऐसे लोग हमारे दर्शक हैं जिस पे खूब सारी टिप्पणियां करते हैं। उनको लगता होगा कि हम यह विषय केवल मनोरंजन के लिए दे रहे हैं। नहीं मेरे भाई, यह मनोरंजन के लिए नहीं है, यह आत्मरंजन के लिए है। ये आपके मनोमालिनता को दूर करने के लिए है। कोई भी व्यक्ति जवान होने से पहले बच्चा होता है और बूढ़ा होने से पहले जवान होता है। जवानी अगर उसकी सही चली तो बुढ़ापा उसका अच्छा होगा। जवानी में की हुई गलतियां बुढ़ापे में चुभती हैं। इसलिए हमें जवान लोगों को सावधान करने के लिए यह विशेष सूत्र देना पड़ रहा है। तो तीसरी बात पर आते हैं हम। यदि शत्रु स्थान का स्वामी यानी षष्ठेश, अब यहाँ षष्ठेश बुध है, जन्म कुंडली में यहाँ मैंने मेष लग्न का चार्ट लिया हुआ है, इसलिए षष्ठेश बुध बन रहा है। अगर हम वृष लग्न का चार्ट लिए होते तो शुक्र बन जाता, पर यहाँ षष्ठेश बुध है। यदि षष्ठेश लग्नेश, लग्न का मालिक जैसे यहाँ मंगल है, और द्वितीयेश दूसरे घर का मालिक जैसे शुक्र है, तो लग्नेश षष्ठेश तथा द्वितीयेश के साथ सप्तम भाव में हो तो जातक परस्त्रीगामी होता है। अब यहाँ पर तो कुंडली मेष लग्न की ही है, अतः द्वितीयेश और सप्तमेश एक ही हो गया। अब द्वितीयेश और सप्तमेश एक हो गया, अगर षष्ठेश इसी के साथ बैठ गया तो ऐसा व्यक्ति विशेष कामी बताया जाता है। नंबर चार, षष्ठेश और सप्तमेश पाप ग्रह के साथ नवें घर में बैठ जाएं, जैसे जहां नाइन्थ लिखा हुआ है। षष्ठेश बुध, सप्तमेश शुक्र अगर नवम भाव में बैठ जाएं तब भी जातक कामातुर होता है। ऐसा सर्वार्थ चिंतामणि में भी कहा गया है कि लग्न स्थिता वित्त कलत्र शत्रुनाथः स शुक्रा यदि पापयुक्तः जातः परस्त्री सुरतः कुमार्गी शुभेक्षिताश्चेन्न तथा भवेञ्च। लग्नारिपो पापयुतो यदि स्याजातः परस्त्री रता कुमार्गी लग्नेश्वरे शत्रुकुटुम्बनाथे पापैर्युक्ते वा यदि दारराशौ जातः परस्त्री रतः, ऐसा लिखा है।
अब इसमें चार योग बताए हैं। जारह कर्म धनास्तपा दशमगः पुत्राधिकार ग्रह। यदि दसम स्थान का स्वामी और दूसरे स्थान का स्वामी, जैसे यहाँ दसम स्थान का स्वामी शुक्र है और दूसरे स्थान का स्वामी, दसम स्थान का स्वामी शनि है और दूसरे स्थान का स्वामी शुक्र है, तो दसम स्थान का स्वामी, द्वितीय स्थान का स्वामी और सप्तम स्थान का स्वामी तीनों दसम घर में बैठे हों तब भी मनुष्य जार होता है, यानी पर स्त्री रत होता है। दूसरी बात यहां पर लिखी है, दुस्था दुस्था धी गुरु काम पाह सुतग्रहे। यदि पंचमेश, जैसे यहां पांचवें घर का मालिक सूर्य है, सप्तमेश जैसे यहां शुक्र है, नवमेश जैसे यहां बृहस्पति है, यदि पंचमेश सप्तमेश नवमेश में से कोई बृहस्पति हो और ये तीनों छठे आठवें बारहवें हो, अर्थात छठे आठवें बारहवें घर में बैठ जाएं और पांचवें घर को कोई पाप ग्रह देखता हो, तो जातक के लड़का नहीं होता है, अर्थात पुत्र नहीं होता। तीसरी बात, यदि बुध और बृहस्पति सातवें घर में बैठे हों या जात चंद्रमा और शुक्र सातवें घर में बैठे हों, बहुत सी स्त्रियों में ऐसा व्यक्ति रत होता है। अब अगर बलवान शुक्र सप्तम भाव में बैठे हैं, चूंकि यहाँ तो मेष राशि मेष लग्न है, अतः शुक्र ही सप्तमेश है, तो बलवान शुक्र अगर सप्तम भाव में बैठे हों तो बहुत सी स्त्रियों का पति होता है, ऐसा सर्वार्थ चिंतामणि में कहा गया है। तो ये हम बार-बार कहते हैं कि इस विषय को इसलिए समझना जरूरी है कि इससे हम कैसे छुटकारा पाएं। मनुष्य के ये परम शत्रु हैं। गीता जी में लिखा है भगवान श्री कृष्ण ने, काम एस क्रोध एस रजोगुण समुद्भवः। फिर भगवान ने लिखा है श्रीमद् भगवद गीता में कि नरक के द्वार कितने हैं, नरक के द्वारों के बारे में भी बताया गया है। त्रिविधम नरकस्य इदम द्वारम नाशनम आत्मनः कामः क्रोधस्तथा लोभ तस्मात् एतत् त्रयं त्यजेत। इन विषयों को जब हम जान लेते हैं तो हम इन विषयों से विरक्ति के लिए कोई न कोई युक्ति करते हैं। अतः इन विषयों से ही बचने के लिए हम विशेष रूप से ये टॉपिक दे रहे हैं। चलिए, शुक्र और मंगल सप्तम स्थान में हो तो जातक स्त्री से हीन होता है, स्त्री रहित होता है, उसकी स्त्री मृत हो जाती है, यह विवाह ही नहीं होता।
हमने बहुत से जन्म पत्र देखे जिनमें शुक्र और मंगल सप्तम, नवम, पंचम में होते हैं और जातक विवाहित होता है। वहां पर यह आवश्यक है कि पुरुष अन्य स्त्रीगामी होता है, अर्थात अगर यह युवती है तो ऐसा व्यक्ति अपनी स्त्री के अलावा पर स्त्री रत होता है। अगर मंगल और शुक्र नवम पंचम स्थान में हो तो यही फल मिलता है। अगर चंद्रमा और शुक्र छठे भाव में बैठे हों तो जातक के केवल एक पुत्र होता है। पुत्र का विचार भी सप्तम स्थान से यहां जातक पारिजात में कर रहे हैं। चतुर्थ बात, लग्न सप्तम और बारहवां यानी द्वादश भाव में पाप ग्रह हों, अर्थात लगन में सातवें घर में और बारहवें घर में पाप ग्रह हों, और अगर पंचम स्थान में दुर्बल चंद्रमा हो जाए, कमजोर चंद्रमा हो जाए, तो मनुष्य का विवाह नहीं होता। ये भी मैंने कुंडली देखी है। या फिर उसकी स्त्री बांझ होती है। अब और योग लेते हैं कि बंध्या पति ही स्थित रवि मदनोदयस्थौ। हम बाकायदे सूत्र के साथ आपको समझाएंगे। अगर शुक्र और सूर्य एक साथ लग्न में या सातवें घर में हो तो जातक की स्त्री बांझ होती है। एक और योग देखिए कि ऐसा व्यक्ति स्त्री की आकृति का होता है, वो कौन सा ऐसा योग है? अगर चंद्रमा सम राशि, मतलब विषम नहीं सम राशि, जैसे वृष समराशि हो गई, वृश्चिक समराशि हो गई, कन्या समराशि हो गई, अर्थात चंद्रमा समराशि में या लग्न में हो, समराशि के अंतर्गत लग्न में हो, तो जातक की जो आकृति होती है वो स्त्रियों जैसी होती है। अगर चंद्रमा पुरुष राशि में हो तो जातक की स्त्री पुरुष की आकृति की होती है। जिस व्यक्ति की, जिस व्यक्ति का चंद्रमा पुरुष राशि में हो, पुरुष राशियों के बारे में मैंने पीछे वीडियो बनाकर डाल दिया है, आप जान सकते हैं। नंबर एक पुरुष, नंबर तीन पुरुष, नंबर पाँच पुरुष, नंबर सात पुरुष, नंबर नौ पुरुष, नंबर ग्यारह पुरुष, इस तरह से आप पुरुष राशियां समझ सकते हैं। अगर चंद्रमा पुरुष राशि में हो तो जातक की स्त्री पुरुष की आकृति की होती है। और एक बात, यदि चंद्रमा मिश्र ग्रह से दृष्ट हो, मिश्रित ग्रह देख रहे हो या युक्त हो तो मिली जुली आकृति की होती है, अर्थात कुछ पुरुष ग्रह देखें या युक्त हो, कुछ स्त्री ग्रह देखें या युक्त हो तो कुछ बातें पुरुष की सी और कुछ स्त्री जैसी होती हैं।
फिलहाल मैं आपको बता दूं, पुरुष राशियां मेष, मिथुन, सिंह, तुला, धनु, कुंभ, ये पुरुष राशियां हैं और स्त्री राशियां हैं वृष, कर्क, कन्या, वृश्चिक, मकर, मीन। अतः इनको आप किसी जगह नोट कर लें। तो ये रहा जातक के चरित्र के ऊपर पारिजात, जातक पारिजात के अनुसार कुछ दृष्टांत। आपको वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए। अभी हम इस पर और चर्चा करेंगे, आगे और विश्लेषण करेंगे, लेकिन वीडियो ये वाला बहुत बड़ा हो रहा है, अतः हम इसको यहीं पर विराम दे करके पुनः मिलने के लिए आप सब लोगों से वादा करते हैं, लेते हैं विदा। सभी से नमस्कार।